मसाला दूद बनाने के लिए हमें चाहिए एक ग्लास दूद चार-पाँच छोटी इलाइची और तीन-चार लॉंग तुलसी के ताजे गुणकारी पत्ते लिए हैं हमने चार-पाँच पत्ते लिए हैं हमने यहाँ पे तो एक ग्लास के लिए इतना काफी है आधा इंच अद्रक का टुकड़ा जिसको हमने ग्रेट कर लिया है इससे फ्लेवर बहुत अच्छे से खुल कर आएगा अद्रक का अद्रक हमारी इंडियन कुकिंग में बहुत जादा इस्तिमाल होता है तो अद्रक लिया है काली मिर्च थोड़ी सी काली मिर्च डालनी है हमको एक ग्लास दूद में एक चुटकी जस्ट अपिंच काफी है बहुत जादा डालने की जरूरत नहीं पड़ती है काली मिर्च को तो थोड़ी सी डालेंगे और ली है हमने थोड़ी सी हल्दी हल्दी के गुंद सभी जानते हैं इस दूद का बहुत ही इंपोर्टेंट हिस्सा है हल्दी जिसके कारण इस दूद को गोल्डन मिल्क भी कहते हैं तो आईए अब हम शुरू करते हैं दूद बनाना एक पैन में दूद को हमने उबालने के लिए रख दिया है हमारा दूद दीरे दीरे गरम हो रहा है अब इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर और इसके बाद हम डालेंगे इलाइची और लोग और फिर तुलसी के पत्ते ये डाले मैंने और अब हमारी अद्रक सारी चीज़े हमने डाल दिये अब इसको हम लोग एक स्पून से मिक्स कर लेंगे और इसको उबलने देंगे ये देखिए हमारा दूद अब उबलने लगा है जब दूद अच्छे से उबल जाए देखिए इसका कलर भी कैसे चेंज हो जाता है एक दम ही रंग बदल गया हमने अब डाल दिया काली मिच इदम थोड़ा सा काली मिच डालना है जैसा कि मैंने कहा डालके स्पून से उसको हमने मिला लेना है और हमारा दूद अब छनी से चान कर ग्लास में सर्फ कर सकते हैं ये हो गया हमारा दूद तैयार इस दूद के बहुत ही फाइदे है क्योंकि इसमें बहुत सारी गुणकारी चीजे डाली है हमने इस कबही भी किसी भी समय सुबह भी पी सकते हैं शाम को भी पी सकते हैं पर सबसे best time है इसको पीने का रात को सोने के पहले इससे आपके जोडों के दर्द में बहुत आराम मिलता है इससे आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को बहुत ज़्यादा आराम मिलता है जिसको डाइजेस्ट करने में जिसको अस्विदा है उनके लिए बहुत अच्छा और बहुत अच्छी नींद भी आती है तो जरूर ट्राइ करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें